नमस्कार बच्चों। तो बच्चों, हम भारत में खाद्य सुरक्षा पढ़ रहे थे, उसका एक भाग हम पहले कर चुके हैं और आज हम इसका दूसरा और अंतिम भाग करने जा रहे हैं। और इस भाग में हम सार्वजनिक वितरण प्रणाली, भारत में राशनिंग व्यवस्था और सहकारी समितियां क्या होती हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। अब हम बात करेंगे सार्वजनिक वितरण प्रणाली की। अब हमने देखा कि बफर स्टॉक तो बना लिया गया, अब ये जो अनाज है जो इकट्ठा किया गया है वो लोगों तक कैसे पहुंचेगा, और ये काम भारत सरकार के एक संगठन भारतीय खाद्य निगम के द्वारा किया जाता है और वो भी सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से। भारतीय खाद्य निगम द्वारा अधिप्राप्त अनाज को सरकार विनियमित राशन दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब वर्गों में वितरित करती है। इसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली या पीडीएस भी कहते हैं। अब अधिकांश क्षेत्रों, गांवों, कस्बों और शहरों में राशन की दुकानें हैं। देश भर में लगभग पाँच लाख पचास हजार राशन की दुकानें हैं। राशन की दुकानों में जिन्हें उचित दर वाली दुकानें कहा जाता है, चीनी, खाद्यान्न और खाना पकाने के लिए मिट्टी के तेल का भंडार होता है। ये सब बाजार कीमत से कम कीमत पर लोगों को बेचा जाता है। राशन कार्ड रखने वाला कोई भी परिवार प्रति माह इनकी एक अनुबंधित मात्रा जैसे 35 किलोग्राम अनाज, 5 लीटर मिट्टी का तेल, 5 किलोग्राम चीनी आदि निकटवर्ती राशन की दुकान से खरीद सकता है। ये राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं। पहला वो होता है जो गरीबों के अंदर भी सबसे ज़्यादा गरीब लोग हैं, उन लोगों के लिए बनाया गया है और इसको अंत्योदय कार्ड के नाम से जाना जाता है। और दूसरा है बीपीएल कार्ड। ये वे लोग हैं जो गरीबी रेखा से नीचे हैं, उन लोगों के लिए जो कार्ड बनाया गया है उसको बीपीएल कार्ड के नाम से जाना जाता है। और तीसरा कार्ड है एपीएल कार्ड, जो गरीबी रेखा से ऊपर लोग रह रहे हैं उनके लिए जो कार्ड की व्यवस्था की गई है उसको एपीएल कार्ड के नाम से जाना जाता है।
भारत में राशन व्यवस्था की शुरुआत बंगाल के अकाल की पृष्ठभूमि में 1940 के दशक में हुई। हरित क्रांति से पूर्व भारी खाद्य संकट के कारण 60 के दशक के दौरान राशन प्रणाली पुनर्जीवित की गई। गरीबों के उच्च स्तरों को ध्यान में रखते हुए 70 के दशक के मध्य एनएसएसओ की रिपोर्ट के अनुसार खाद्य संबंधी तीन महत्वपूर्ण अंतःक्षेप कार्यक्रम प्रारंभ किए गए। पहला, सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो पहले से ही थी लेकिन उसे और मजबूत किया गया। दूसरा, एकीकृत बाल विकास सेवाएं आईसीडीएस जो प्रायोगिक आधार पर 1975 में शुरू की गई और काम के बदले अनाज एफएफडब्ल्यू उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में प्रारंभ हुआ। इन वर्षों में कई नए कार्यक्रम शुरू किए गए हैं और कार्यक्रमों को चलाने के बढ़ते अनुभवों के आधार पर अन्य कार्यक्रमों का पुनर्गठन किया गया। वर्तमान में अनेक गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम चल रहे हैं जो अधिकतर ग्रामीण क्षेत्रों में हैं। इनमें स्पष्ट रूप से घटक खाद्य भी हैं, जहां सार्वजनिक वितरण प्रणाली, दोपहर का भोजन आदि विशेष रूप से खाद्य की दृष्टि से सुरक्षा के कार्यक्रम हैं। अब हम भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की जो वर्तमान स्थिति है उसको जानने का प्रयास करेंगे। यह जो प्रणाली है भारत सरकार के द्वारा चलाई गई एक सफल प्रणाली है, जिसके माध्यम से बहुत से वर्गों को इसका लाभ मिला है। शुरू में यह प्रणाली निर्धन और गैर निर्धन सभी लोगों के लिए बनाई गई थी या चलाई गई थी। बाद के वर्षों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली को अधिक दक्ष और अधिक लक्षित बनाने के लिए संशोधित किया गया। उन्नीस सौ बानवे में देश के 1700 ब्लॉकों में संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली या आरपीडीएस शुरू की गई। इसका लक्ष्य दूर दराज और पिछड़े क्षेत्रों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली से लाभ पहुंचाना था। जून उन्नीस सौ सतानवे से सभी क्षेत्रों में गरीबों को लक्षित करने के सिद्धांत को अपनाने के लिए लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली टीपीडीएस प्रारंभ की गई। यह पहला मौका था जब निर्धनों और गैर निर्धनों के लिए विभेदक कीमत नीति अपनाई गई। इसके अलावा 2000 में दो विशेष योजनाएं अंत्योदय अन्न योजना और अन्नपूर्णा योजना प्रारंभ की गई। ये योजनाएं क्रमशः गरीबों में भी सर्वाधिक गरीब और दीन वरिष्ठ नागरिक समूहों पर लक्षित हैं। इन दोनों योजनाओं का संचालन सार्वजनिक वितरण प्रणाली के वर्तमान नेटवर्क से जोड़ दिया गया है। अब हम भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 की बात करेंगे। भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत खाद्य एवं पोषण संबंधी सुरक्षा सस्ती कीमतों पर उपलब्ध कराई जा सके ताकि मानव गरिमापूर्ण जीवन निर्वाह कर सके। इस अधिनियम के तहत 75 प्रतिशत ग्रामीण जनसंख्या एवं 50 प्रतिशत शहरी जनसंख्या को योग्य परिवार में वर्गीकृत किया गया है। आइए अब हम अंत्योदय अन्न योजना के बारे में भी थोड़ा जानें। अंत्योदय अन्न योजना दिसंबर 2000 में शुरू की गई थी। इस योजना के अंतर्गत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में आने वाले निर्धनता रेखा से नीचे के परिवारों में से एक करोड़ लोगों की पहचान की गई। संबंधित राज्य के ग्रामीण विकास विभागों ने गरीबी रेखा से नीचे के गरीब परिवारों को सर्वेक्षण के द्वारा चुना। दो रुपये प्रति किलोग्राम गेहूँ और तीन रुपये प्रति किलोग्राम की अत्यधिक आर्थिक सहायता प्राप्त दर पर प्रत्येक पात्र परिवार को 25 किलोग्राम अनाज उपलब्ध कराया गया। अनाज की यह मात्रा 2002 में 25 किलोग्राम से बढ़ाकर 35 किलोग्राम कर दी गई। जून 2003 और अगस्त 2004 में इसमें 50-50 लाख अतिरिक्त बीपीएल परिवार दो बार जोड़े गए। इससे इस योजना में आने वाले परिवारों की संख्या दो करोड़ हो गई। अगर हम इस सार्वजनिक वितरण प्रणाली की बात करें तो इससे कई फायदे हुए। एक तो उपभोक्ताओं को कम कीमत पर अनाज उपलब्ध हुआ। दूसरा, जो अनाज था उन क्षेत्रों में भी पहुँचा जहाँ पर उनकी पहुँच नहीं थी। और तीसरा फायदा क्या हुआ कि आने वाले समय में हमें कहीं भी अकाल जैसी आपदा का सामना नहीं करना पड़ा। जब हम सार्वजनिक वितरण प्रणाली की बात करते हैं तो हमने देखा कि उसके कुछ सकारात्मक पक्ष भी हैं, लेकिन इसके कुछ नकारात्मक पक्ष भी हैं, जिसकी वजह से सार्वजनिक वितरण प्रणाली को कई बार कई आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है। आखिर वो आलोचनाएँ क्या हैं या सार्वजनिक वितरण प्रणाली की चुनौतियाँ क्या हैं, आइए अब हम उनके बारे में जानें। इस प्रणाली को अनेक आधारों पर कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। अनाज के भंडार भरे होने के बावजूद भूखमरी की घटनाएँ हो रही हैं।
कहीं अनाज सड़ रहा है तो कहीं चूहे खा रहे हैं। ज़रूरत से अधिक बफर स्टॉक रखना भी उचित नहीं। जैसे वर्ष 2014 में एफसीआई के पास गेहूँ और चावल का भंडार पैंसठ दशमलव दो करोड़ टन था, जो न्यूनतम बफर प्रतिमान से बहुत अधिक था। इसका भंडारण रखना खर्चीला तथा गुणवत्ता के साथ समझौता करना है। इस पर सरकार को गंभीरता से विचार करना चाहिए। न्यूनतम समर्थित कीमत को कुछ वर्ष के लिए स्थिर रखने के लिए गंभीरता से विचार करना चाहिए, क्योंकि कुछ क्षेत्र जैसे पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश मुख्यतः गेहूँ और चावल की फ़सलें उगाते हैं, जबकि मोटे अनाज गरीबों का प्रमुख भोजन है। धान की खेती से भूमि के जल स्तर में गिरावट आई है, जिससे इन राज्यों में कृषि के विकास को लेकर भविष्य में खतरा पैदा हो गया है। पीडीएस डीलर अधिक लाभ कमाने के लिए राशन की दुकान पर घटिया किस्म के अनाज को भी बेचते हैं। दुकानदार कभी कभार ही दुकान खोलता है। जब राशन दुकान से नहीं मिलेगा तो एफसीआई के पास ही भंडार में स्टॉक रहना एक आम बात है। तो बच्चों, इस अध्याय के अंत में अब हम खाद्य सुरक्षा में सहकारी समितियों या कोऑपरेटिव सोसाइटी की क्या भूमिका है, इसको जानने का प्रयास करेंगे। क्या है कि भारत के दक्षिण और पश्चिमी भाग में बहुत ही ज़्यादा सहकारी समितियों का उदय हुआ है। अब आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि सहकारी समितियाँ क्या होती हैं। जब लोग आपस में मिलजुल करके किसी संस्था को चलाते हैं तो उसको कोऑपरेटिव या सहकारी संस्था के नाम से जानते हैं। उदाहरण के लिए तमिलनाडु में जितनी राशन की दुकानें हैं, उनमें से करीब चौरानवे प्रतिशत सहकारी समितियों के माध्यम से चलाई जा रही हैं। दिल्ली में मदर डेयरी उपभोक्ताओं को दिल्ली सरकार द्वारा निर्धारित नियंत्रित दरों पर दूध और सब्ज़ियाँ उपलब्ध कराने में तेज़ी से प्रगति कर रही है। गुजरात में दूध तथा दुग्ध उत्पादों में अमूल एक और सफल सहकारी समिति का उदाहरण है। इसने देश में श्वेत क्रांति ला दी है। श्वेत क्रांति का अर्थ दूध के ज़्यादा उत्पादन से लिया जाता है। देश के विभिन्न भागों में कार्यरत सहकारी समितियों के और अनेक उदाहरण हैं जिन्होंने समाज के विभिन्न वर्गों के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित कराई है।
इसी तरह है महाराष्ट्र में एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस ने विभिन्न क्षेत्र में अनाज बैंकों की स्थापना के लिए गैर सरकारी संगठनों के नेटवर्क में सहायता की है। एडीएस या एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस गैर सरकारी संगठनों के लिए खाद्य सुरक्षा के विषय में प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण कार्यक्रम संचालित करती है। अनाज बैंक अब धीरे धीरे महाराष्ट्र के विभिन्न भागों में खुलते जा रहे हैं। तो बच्चों, इस प्रकार इस अध्याय में हमने भारत में खाद्य सुरक्षा को लेकर हमने चर्चा की है। हमने देखा कि खाद्य सुरक्षा क्या है, हमने ये भी देखा कि खाद्य सुरक्षा क्यों है, भारत में जो असुरक्षित है वो कौन है, और उसके बाद स्वतंत्रता के बाद भारत ने किस प्रकार सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से लोगों तक जो खाद्य सुरक्षा की सुरक्षा की व्यवस्था की है।
वर्ग।
और हमने ये भी देखा कि किस प्रकार आज़ादी के बाद भारत सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से लोगों तक अनाज को पहुंचाया है। और साथ ही हमने ये भी देखा
सार्वजनिक वितरण प्रणाली।
जो सकारात्मक पक्ष हैं वो कौन-कौन से हैं और साथ में उसके सामने जो चुनौतियां हैं उनको भी हमने देखने का प्रयास किया। और अंत में हमने ये देखा कि खाद्य सुरक्षा में जो सहकारी समितियां हैं किस प्रकार एक बहुत बड़ा योगदान दे रही हैं। तो इस प्रकार हमारा ये अध्याय अब अंत की तरफ जा रहा है। उम्मीद है कि आपको ये समझ आया होगा। अब अंत करने से पहले आइए एक बार आपने क्या जाना, क्या समझा, आइए एक बार हम इसको थोड़े प्रश्न उत्तर के माध्यम से जानने का प्रयास करें। धन्यवाद। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर एक, बंगाल में भयंकर अकाल किस वर्ष पड़ा? विकल्प हैं 1940, 1941, 1942 या 1943। आपको याद आ गया कि उत्तर है 1943। अगला प्रश्न है, अमूल डेयरी भारत के किस राज्य में स्थित है? विकल्प हैं राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा। तो आपको पता ही है कि अमूल गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति का किससे है?
संबंध।
विकल्प हैं दुग्ध उत्पादन से, मछली उत्पादन से, वृक्षों के लगाने से, अनाज उत्पादन से। तो हरित क्रांति आपको पता ही है कि उसका संबंध अनाज उत्पादन से है। अगला प्रश्न, वह कौन सी सहकारी समिति है जो दिल्ली में सरकार द्वारा निर्धारित दरों पर दूध व सब्जियां बेचती है? और विकल्प हैं अमूल, केंद्रीय भंडारण, मदर डेयरी या भारतीय खाद्य निगम। तो आपको पता ही है कि दिल्ली में मदर डेयरी जो है वो दूध व सब्जियां बेचती है। अगला प्रश्न है, अंत्योदय योजना किस वर्ग के लिए है? विकल्प हैं गरीब और अमीर दोनों के लिए, गरीबों में भी सबसे गरीब, वृद्ध लोगों के लिए, शहरी लोगों के लिए। हाँ, तो आपको पता चल ही गया कि गरीबों में भी सबसे जो गरीब है उनके लिए अंत्योदय योजना चलाई गई थी। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर पहला, खाद्य सुरक्षा से आप क्या समझते हैं? उत्तर, जब सबके लिए भोजन उपलब्ध हो, भोजन पहुंच में हो और भोजन खरीदने के लिए लोगों के पास सामर्थ्य हो तो हम कहते हैं कि ये खाद्य सुरक्षा है। प्रश्न नंबर दो, दीर्घकालिक भूखमरी से आप क्या समझते हैं? उत्तर, जब एक लंबे समय तक लोग अपनी आय कम होने के कारण अच्छा व पौष्टिक भोजन खरीदने में असमर्थ हों तो यह दीर्घकालिक भूखमरी होती है। अगला प्रश्न, न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है? उत्तर, सरकार द्वारा किसानों को उनकी फसल के बोने से पहले ही फसल का जो कम से कम मूल्य निर्धारित किया जाता है उसको न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं। अब हम निबंधात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर पहला, सहकारी समितियों की खाद्य सुरक्षा में भूमिका पर प्रकाश डालिए। उत्तर, सहकारी समितियां निर्धन लोगों को खाद्यान्न की बिक्री के लिए कम कीमत वाली दुकान खोलती हैं। उदाहरण के लिए तमिलनाडु में राशन की जितनी दुकानें हैं उनमें से चौरानवे प्रतिशत सहकारी समितियों के माध्यम से चलाई जाती हैं। दिल्ली में मदर डेयरी उपभोक्ताओं को दिल्ली सरकार द्वारा निर्धारित नियंत्रित दरों पर दूध और सब्जियां उपलब्ध कराती है। गुजरात में दूध तथा दूध उत्पादों में अमूल एक और सफल सहकारी समिति का उदाहरण है। इसने देश में श्वेत क्रांति ला दी है। इसी तरह महाराष्ट्र में एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस ने विभिन्न हिस्सों में अनाज बैंकों को स्थापित किया है। तो इस प्रकार हम देखते हैं खाद्य सुरक्षा में सहकारी समितियां एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। अब अगला प्रश्न, सार्वजनिक वितरण प्रणाली की मुख्य चुनौतियां क्या हैं? सार्वजनिक वितरण प्रणाली की निम्नलिखित चुनौतियां हैं। नंबर एक, अनाज के भंडार भरे होने के बावजूद भूखमरी की घटनाएं हो रही हैं। नंबर दो, अनाज सड़ रहा है और कहीं-कहीं चूहे भी उसको खा रहे हैं।
नंबर तीन, कई बार ज़रूरत से ज़्यादा भंडारण कर लिया जाता है। यह भंडारण करना खर्चीला तथा गुणवत्ता के साथ साथ समझौता करना है। नंबर चार, मोटे अनाजों की कमी आई है, जबकि यह गरीबों का मुख्य भोजन है। नंबर पाँच, धान की खेती से भूमि के जल स्तर में गिरावट आई है। और अंत में पीडीएस डीलर अधिक लाभ कमाने के लिए राशन की दुकान पर घटिया किस्म के अनाजों को बेचते हैं। और इसी के साथ हमारा प्रश्न उत्तर वाला सत्र भी समाप्त हुआ। उम्मीद है आपको समझ आया और इसी के साथ आपका धन्यवाद। आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।